Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत बॉर्डर पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। ये देखिए, इस बॉर्डर पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, कोटी, Jacket, girls sweater, girls top, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट आदि में बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये बॉर्डर पैटर्न आया है। ये देखिए, इस बॉर्डर पैटर्न को बनाने के लिए हमने टेन के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने वन फंदा एक्स्ट्रा डालने, यानी कि हमने दस के जोड़े के हिसाब से फंदे डालने हैं, प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा डालना है। चार सिलाइयों में बनके हमारा ये बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फंदे सिंगल धागे से ही डालने हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम इस तरीके से एक फंदा डाल लेंगे। अब देखिए, यहाँ पे मैं ट्वेंटी वन फंदे डालूंगी। ये हमारा सैंपल है, इसलिए मैं यहाँ पे ट्वेंटी वन फंदे डालूंगी। आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालोगे। तो देखिए, एक फंदा हो गया। अब देखिए, नेक्स्ट फंदे डालने स्टार्ट करेंगे हम इस तरीके से। देखिए, ये अंगूठे के सहारे ऐसे धागे को लपेट लेंगे और देखिए धागे के दूसरे सिरे से इस तरीके से सिलाई के ऊपर ले जाते हुए एक फंदा बना लेंगे। तो देखिए, दो फंदे हो गए इस तरीके से। ये देखिए, ऐसे ही हम सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए यहाँ पे ट्वेंटी वन फंदे डालेंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमने ये इक्कीस फंदे डाल दिए। अब देखिए, अब हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। तो देखिए, फर्स्ट रो फंदे डालने के बाद फर्स्ट रो पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। अब देखिए, नेक्स्ट नौ फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। ये नौ फंदे सीधे बुने। नौ फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे। फिर नौ फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदे सीधे, फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। तो देखिए हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है और फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेनी है। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब देखिए पहला फंदा बिना बुने उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे और देखिए नौ फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदे सीधे। नौ फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए धागा अपनी साइड करेंगे और एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे इस तरीके से। फिर धागा पीछे करेंगे, नौ फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतार लेंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट देखिए जो हमारे ये नौ फंदे हैं इनको हमें डबल रोल करके बुन लेना है। तो देखिए ऐसे सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और नौ फंदों को हम डबल रोल करके बुनेंगे। तो देखिए एक बार हो गया, एक बार और सिलाई में धागा लपेटेंगे इस तरीके से। ये देखिए ये फंदा हमारा डबल रोल करके आ गया। अब नेक्स्ट फंदे में भी यही प्रोसेस रिपीट होगा, ऐसे एक और दो, दो बार धागे को रोल करेंगे और इस तरीके से इन फंदों को बुन लेंगे। तो दो फंदे हो गए, ऐसे ये डबल रोल कर लेने हैं। तीन, ये देखिए ऐसे सिलाई में धागे को दो बार लपेटेंगे और फंदे को बुन लेंगे। तो देखिए ये चार फंदे हो गए, पाँच, छः, सात, आठ, ये आठ फंदे हो गए। अब देखिए नेक्स्ट नौ। तो देखिए ऐसे सिलाई में धागे को दो बार रोल करेंगे, एक हो गया और एक बार और। ये देखिए इस तरीके से ये डबल रोल करके हमारे ये नौ फंदे आ गए और नेक्स्ट फंदा हम ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। अब देखिए फिर नौ फंदों को हमें डबल रोल करके बुन लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। ये नौ फंदे हमने डबल रोल करके बुने। लास्ट का फंदा ये देखिए, ये वाला फंदा ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा बुन के उतारेंगे। ये पहला फंदा हम बुन के उतारेंगे इस तरीके से देखिए। अब देखिए यहाँ पे हमने चार फंदे बना लेने। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे चार फंदे बनाएंगे। ऐसे अंगूठे में देखिए धागे को रोल करेंगे और फिर देखिए इस तरीके से ये धागे के अंदर से ऐसे सिलाई ले जाएंगे, ये एक फंदा बन गया। फिर ऐसे देखिए अंगूठे में धागे को रोल करेंगे और देखिए सिलाई को ऐसे ये धागे के अंदर से ले जाएंगे इस तरीके से। ये दो फंदे हो गए, ये तीन और ये चार। ये चार फंदे बना दिए, धागा अपनी ही साइड रहेगा। अब देखिए नेक्स्ट देखिए इन नौ फंदों को हम सिंगल करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। ये देखिए ये नौ फंदे हमने डबल से सिंगल किए। अब इन नौ फंदों को हम एक साथ बुनेंगे, नौ का एक कर लेंगे। नौ फंदों को एक साथ बुनेंगे, धागा अपनी साइड है और नौ का एक कर लेना है। ये नौ का एक हो गया। फिर हम यहाँ पे चार फंदे बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से देखिए अंगूठे में धागे को लपेटेंगे और सिलाई को देखिए ऐसे अंदर की साइड से डालेंगे। ये एक फंदा बन गया, ये देखिए दो, तीन और चार। ये देखिए, ये देखिए ये नौ फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। अब देखिए जो फंदे हमारे घटे थे वो यहीं पे हमने बढ़ा दिए साथ में। अब देखिए नेक्स्ट एक फंदा जो बिना बुना फंदा है इसको उल्टा बुनेंगे इस तरीके से। एक फंदा उल्टा बुना, फिर हम यहाँ पे चार फंदे बनाएंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, ये चार फंदे बना दिए। अब नेक्स्ट हमने नौ फंदों को सिंगल करना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। इन नौ फंदों को हमने सिंगल किया। अब देखिए इन नौ फंदों को हम एक साथ बुनेंगे और नौ का एक कर लेंगे।
नौ का एक कर लेना है इस तरीके से, ये देखिए। फिर हम यहाँ पे चार फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। ये चार फंदे बना दिए। लास्ट का देखिए ये फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारे पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई और यहाँ पे हमारा ये बॉर्डर पैटर्न बनके कंप्लीट तैयार हो चुका है। अब देखिए इसके बाद देखिए जो नेक्स्ट रो आएगी उसको हम सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। अब देखिए ये जो फंदे बनाए हैं इनको हम सीधे बनाएंगे, ऐसे हल्के हाथों से। देखिए इस तरीके से हमने इन फंदों को सीधा बुन लेना है। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए जो रॉन्ग साइड से सिक्स रो आएगी उसको हम उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए जो फ्रंट साइड से सेवन्थ रो आएगी, आप यहाँ पे कोई सा भी पैटर्न अप्लाई कर सकते हैं, आप सीधा सीधा भी बुन सकते हैं। इस तरीके से देखिए हमारा बहुत ही खूबसूरत पैटर्न आ गया और चार सिलाइयों में हमारा ये पैटर्न बनके कंप्लीट तैयार हो जाता है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.